Kirtan ferry पर पथराव से तनाव, हिंदू संगठनों का थाने पर हंगामा, तीन इलाकों में धारा एक लागू।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
Shajapur में Ram-Shyam ferry Kirtan ferry पर पथराव हो गया, जिसमें कुछ लोग घायल हो गए। घटना सोमवार रात करीब साढ़े आठ बजे की है। जानकारी मिलते ही मौके पर पुलिस फोर्स पहुंचा। प्रशासन ने Magaria, Lalpur और Kachhiwada में धारा एक लागू की है। सूत्रों के मुताबिक नौ आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। आज सभी 24 आरोपियों के अवैध अतिक्रमण पर बुलडोजर चलाने की कार्रवाई की जा सकती है। घटना के बाद सोमवार रात बड़ी संख्या में हिंदू संगठन के कार्यकर्ता थाने पहुंच गए थे। प्रदर्शनकारियों ने आरोपियों की तत्काल गिरफ्तारी और उनके मकानों पर बुलडोजर चलाने की मांग की। बीजेपी विधायक अरुण भीमावत भी थाने पहुंचे। अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा के लिए पीले अक्षत बांट रहे थे युवा। Ram-Shyam ferry सोमवार शाम साढ़े सात बजे Kachhiwada चौक से शुरू हुई थी, जिसमें हिंदू संगठन से जुड़े युवा अयोध्या में राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह के लिए पीले अक्षत बांट रहे थे। साथ ही भजन कीर्तन करते हुए निकल रहे थे। तभी सोमवारिया क्षेत्र में महिला थाने के पीछे के मोहल्ले में फेरी पर पथराव हो गया, जिससे एक युवक घायल हो गया। पथराव की सूचना मिलते ही कोतवाली थाना टीआई ब्रजेश मिश्रा और पुलिस बल मौके पर पहुंचा और स्थिति को संभाला। SDM Narendra Nath Pandey, commissioner Sandeep Yadav, IG Santosh Kumar Singh, SP Yashpal Singh Rajput और कलेक्टर ऋतु बाफना भी मौके पर पहुंचे। विधायक बोले, आरोपियों के मकान तोड़े जाएं। Shajapur विधायक अरुण भीमावत ने कहा कि Kirtan Yatra पर योजनाबद्ध तरीके से मोती मस्जिद के पास पथराव किया गया है। मैं प्रशासन से मांग करता हूं कि आरोपियों को तुरंत गिरफ्तार किया जाए। वे चिन्हित हो चुके हैं, उनके मकान भी तोड़े जाएं। Shajapur में पिछले पाँच छह सालों में धार्मिक और सामाजिक यात्राओं पर पत्थरबाजी कर शहर का वातावरण खराब करने की कोशिश की है। भीमावत ने कहा कि निश्चित रूप से तगड़ी कार्रवाई होगी। सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने भी निर्देश दिए कि आरोपियों को छोड़ना नहीं है। शांति बनाने के लिए जो भी कानूनी कदम उठाने पड़े वे उठाएं। आज जो कार्रवाई प्रशासन करेगा उसके बाद से Shajapur में शांति का वातावरण बनेगा।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.